दोस्तों, इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं टोटल चार शेयर्स के बारे में, जहां पर आज के दिन हमें कुछ बड़ी अपडेट्स देखने को मिल रही है और साथ ही साथ आने वाले कुछ ट्रेडिंग सेशंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो जिसमें सबसे पहले बात करने वाले हैं IRCTC के बारे में, क्योंकि कल का दिन IRCTC के शेयर होल्डर्स के लिए बहुत खास है। अगर कल आप अपनी पोजीशंस को स्क्वायर ऑफ कर देते हैं, यानी कि अगर आपने IRCTC के अंदर Investment कर रखा है और कल के दिन आप अपनी होल्डिंग्स को स्क्वायर ऑफ कर देते हैं, यानी कि बेच देते हैं, तब आप डिविडेंड के लिए एलिजिबल नहीं हो पाएंगे। और अगर कल के दिन आप IRCTC के अंदर फ्रेश पोजीशंस बना लेते हैं तो आप यहां पर डिविडेंड के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। बहुत इंपॉर्टेंट डेट कल की होने वाली है। साथ ही साथ आज के दिन हमें इसकी शेयर प्राइस के अंदर तीन परसेंट की अपसाइड मूवमेंट भी देखने को मिल चुकी है। शेयर्स फाइनेंशियली तो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है ही सही, लेकिन इसी के साथ में टेक्निकली भी कंपनी काफ़ी ज़्यादा हमें स्ट्रांग देखने को मिल सकती है। बात करें IRCTC को लेकर क्या बड़ी अपडेट्स है, तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि कल के दिन यानी कि कंपनी ने जो दो रुपये पर शेयर्स का इंटरिम डिविडेंड डिक्लेयर किया था उसकी एक्स डेट सत्रह फरवरी दो हज़ार बाईस हमें देखने को मिल रही है। यानी कि कल तक सोलह फरवरी तक अगर आप इस शेयर्स के अंदर Investment करते हैं तब जाकर आप डिविडेंड के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। बहुत सारे इन्वेस्टर्स का ये भी मानना है कि इस वैल्यू पर शेयर्स को बाय करना और फिर दो रुपये पर शेयर्स के इंटरिम डिविडेंड का बेनिफिट उठाना ये कितने फायदे का सौदा है। लेकिन आपको शेयर्स के बारे में ये चीज़ समझनी होगी कि शेयर्स फाइनेंशियली तो काफ़ी स्ट्रांग है ही सही, पिछले एक साल में काफ़ी अच्छे रिटर्न्स भी बनाकर दे चुका है और एडिशनली कंपनी आपको डिविडेंड भी दे रही है। तो यहाँ पर आप इस डिविडेंड का भी बेनिफिट उठा सकते हैं और लॉन्ग टर्म पर्पज से अगर आप अपना पोर्टफोलियो डिज़ाइन कर रहे हैं तो कल आप इस शेयर्स को अपने पोर्टफोलियो में ऐड करते हुए चल सकते हैं, लेकिन आपका व्यू लॉन्ग टर्म का होना चाहिए। दोस्तों बात कर लेते हैं अनदर शेयर के बारे में जिसका नाम है LAXMI ORGANICS INDUSTRY LIMITED, जहां पर आज के दिन आपको इस शेयर के अंदर लगभग पौने चार परसेंट तक के अपसाइड मूवमेंट देखने को मिल रहे हैं। वहीं LAXMI ORGANICS की तरफ से भी एक बड़ी अपडेट्स निकल कर आ रही है। कंपनी ने एक बड़ी एक्विजिशंस करी है और इस एक्विजि-, एक्विजिशंस का बेनिफिट LAXMI ORGANICS को डेफिनेटली मिलने वाला है, क्योंकि कंपनी ने जो ये एक्विजिशंस करी है ये फ्यूचर को ध्यान में रखते हुए करी है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं किस फील्ड में कंपनी ने एक्विजिशंस करी है। 26% स्टेक एक्वायर करा है कंपनी ने, किसका? रेडियंस का। जी हाँ दोस्तों, जिसमें कंपनी ने रेडियंस के पंद्रह लाख बारह हजार इक्विटी शेयर्स को यहाँ पर बाय किया है, जिसकी वैल्यू लगभग 1.51 करोड़ रुपीस बनती है। अब बात करें रेडियंस करती क्या है, तो Radiance is promoted as a special purpose vehicle solely to undertake the business of generation of renewable energy for conventional and non-conventional source of energy and to supply such electricity of captive basis to the company. तो अल्टीमेटली जो लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स ने ये एक्विजिशंस करी है, ये इनके बिजनेस को ध्यान में रखते हुए करी है, यानी कि रेडियंस जो रिन्यूएबल एनर्जी से पावर जनरेट करती है उससे लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स को काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। हालांकि लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स का बिजनेस हमें बहुत ज़्यादा एक्सपांशन में देखने को मिलता है। कंपनी थर्टी कंट्रीज में डील करती है और कंपनी के यानी कि लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स के 11 ऑफिसेस हैं लोकेटेड इन इंडिया। अगर हम कंपनी के रेवेन्यू का बाइफर्केशन देखें कि लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स को कहां कहां से रेवेन्यू जनरेट होता है, तो सबसे ज़्यादा रेवेन्यू इन्हें फार्मास्यूटिकल्स यानी कि कंपनी का जो मेन बिजनेस है वहां से 33% रेवेन्यू जनरेट होता है। प्रिंटिंग एंड पैकेजिंग से कंपनी को 27% का रेवेन्यू जनरेट होता है। एग्रोकेमिकल से कंपनी को 11% का रेवेन्यू जनरेट होता है। कलर एंड पिगमेंट से 11%, केमिकल से 11% और अदर सेगमेंट से 7%। यानी कि अगर आप कंपनी का बिजनेस मॉडल्स देखेंगे तो ये कंपनी भी काफ़ी डाइवर्सिफाइड बिजनेस हमें करते हुए देखने को मिलती है। कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन तो बहुत कम है, यानी कि 11,530 करोड़ रुपए का ही कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन है, लेकिन ये कंपनी फ्यूचर में काफ़ी अच्छे रिटर्न्स आपको बनाकर दे सकती है क्योंकि कंपनी के फाइनेंशियल नंबर्स काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है। कंपनी डिविडेंड भी देती है और साथ ही साथ इसका जो return on capital employed percentage है और रिटर्न ऑन इक्विटी परसेंटेज है वो भी काफ़ी स्ट्रांग हमें देखने को मिलता है। लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स के कुछ और पॉजिटिव स्ट्रेंथ हमें देखने को मिलती है कि कंपनी ऑलमोस्ट आपको डेट फ्री देखने को मिलती है। काफ़ी अच्छे क्वार्टरली रिजल्ट कंपनी मेंटेन करते हुए आ रही है और सबसे बड़ी बात यह कि पिछले पाँच साल का जो सी ए जी आर रेशियो है लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स का वो लगभग 36% से भी ज़्यादा का हमें देखने को मिल रहा है। रिसेंटली कंपनी ने 860 करोड़ रुपए की सेल्स दिसंबर क्वार्टर में जनरेट करी है और उसी के साथ में 119 करोड़ रुपए का कंपनी ने ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी जनरेट किया है, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर काफ़ी शानदार हमें देखने को मिल रहा है। वहीं अगर हम कंपनी के नेट प्रॉफिट की भी बात करें तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर भी कंपनी का रेवेन्यू के साथ साथ कंपनी की नेट प्रॉफिट भी काफ़ी शानदार तरीके से ग्रो होते हुए हमें देखने को मिल रहा है। तो यदि आपने इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो यहाँ पर भी आप अपनी पोजीशंस को होल्ड करते हुए चल सकते हैं, क्योंकि कंपनी के ऊपर डेप्ट ना के बराबर है। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो प्रमोटर्स की होल्डिंग्स काफ़ी स्ट्रांग हमें देखने को मिलती है। वहीं फॉरेन इन्वेस्टर्स ने दिसंबर क्वार्टर में प्रॉफिट बुकिंग करी है, लेकिन डीआईआई का स्टेक अभी भी हमें इस कंपनी के अंदर काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। तो ओवरऑल इस कंपनी के अंदर भी आप अपनी पोजीशंस को होल्ड करते हुए चल सकते हैं। दोस्तों बात कर लेते हैं अनदर शेयर्स के बारे में, जहां पर कंपनी ने वन इस टू टेन के रेशियो का बोनस अनाउंस किया है। यानी कि अगर आपके पास अनुपम फिनसर्व लिमिटेड के 10 शेयर हैं तो 10 शेयर के बदले कंपनी आपको एक शेयर बोनस के रूप में देने जा रही है। आज के दिन हमें इस शेयर के अंदर गिरावट देखने को मिल रही है, लेकिन अगर आप इस कंपनी का मैक्सिमम ईयर्स का चार्ट पैटर्न देखेंगे तो 21% के रिटर्न्स इस कंपनी ने अपने इन्वेस्टर्स को बनाकर दिए हैं। लेकिन यहाँ पर हमें बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी देखने को मिलती है, तो बल्क इन्वेस्टमेंट से आपको यहाँ पर बचना है।
साथ ही साथ कंपनी ने कल ही के दिन अपने फाइनेंशियल रिजल्ट दिसंबर क्वार्टर के डिक्लेयर कर दिए हैं, जहां पर कंपनी ने बयासी लाख रुपए के इनकम जनरेट करी है, जिसके सामने अगर कंपनी के प्रॉफिट फॉर द पीरियड की बात करी जाए तो कंपनी ने जो profit for the period declare किया है वो चौंतीस लाख सत्तानवे हज़ार सात सौ अट्ठासी रुपये का डिक्लेयर किया है। लास्ट क्वार्टर के कंपैरिजन में और ईयर ऑन ईयर बेसिस के कंपैरिजन में कंपनी का प्रॉफिट डिक्लाइन हुआ है, लेकिन अभी भी कंपनी हमें काफ़ी अच्छे मुनाफे में देखने को मिल रही है। इस स्मॉल कैप कंपनी ने जो अपने इन्वेस्टर्स के लिए वन इस टू टेन के रेशो का बोनस अनाउंस किया है, उसकी रिकॉर्ड डेट हमें 18 फरवरी 2022 देखने को मिल रही है। यानी कि इस कंपनी के अंदर अगर आप बोनस का बेनिफिट उठाना चाहते हैं तो कल आपके पास आखिरी मौका है अनुपम फिनसर्व के अंदर इन्वेस्टमेंट करने का, लेकिन सिर्फ बोनस को देखकर बल्क इन्वेस्टमेंट बिल्कुल भी मत करिएगा। दोस्तों बात कर लेते हैं आज के हमारे लास्ट शेयर्स के बारे में, जिसका नाम है मणप्पुरम फाइनेंस लिमिटेड, जहां पर आज के दिन हमें शेयर्स के अंदर लगभग 11% तक की बड़ी गिरावट देखने को मिल रही है। लेकिन इस गिरावट में आपको क्या स्ट्रेटेजी लेकर चलना है, आइए जानते हैं। सबसे पहले कंपनी करती क्या है, तो company non banking finance company है, फाइनेंस प्रोवाइड करती है और साथ ही साथ कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन दस हज़ार सात सौ बानवे करोड़ रुपए का है। लेकिन सबसे अच्छी बात यह है कि पिछले एक साल में कंपनी ने काफ़ी अच्छे रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को बनाकर दिए हैं और कंपनी डिविडेंड भी देती है और साथ ही साथ इस कंपनी के भी आरओसी और आरओई लेवल काफ़ी स्ट्रांग हमें देखने को मिलते हैं। कंपनी की खास बात यह है कि मणप्पुरम फाइनेंस लिमिटेड का भी जो लास्ट फाइव इयर्स का सीएजीआर रेशो है वो हमें 37% के अबव देखने को मिलता है। तो company good quarter result maintain करते हुए आ रही है, लेकिन इस गिरावट के पीछे जो सबसे बड़ी वजह देखी जा रही है वो ही कंपनी की ईयर ऑन ईयर बेसिस पर परफॉर्मेंस। जी हाँ दोस्तों, मणप्पुरम फाइनेंस लिमिटेड के जो रिजल्ट निकल कर आए हैं उसमें कंपनी ने क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर तो जो अपनी पोजीशंस डिक्लेयर करी है उसमें तो गिरावट है ही, लेकिन ईयर ऑन ईयर बेसिस पर बहुत बड़ी फॉलिंग देखने को मिल रही है। लगभग कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो हमें ईयर ऑन ईयर बेसिस पर लगभग 46% से डिक्लाइन होते हुए देखने को मिला है, जिस कारण से कंटिन्यूसली इस शेयर के अंदर हमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है। लेकिन आज ही के दिन मणप्पुरम फाइनेंस के एमडी यानी कि मैनेजिंग डायरेक्टर्स की तरफ से एक बड़ा स्टेटमेंट निकल कर आया है। जैसा कि आपको पता है कि रशिया और यूक्रेन के बीच में जो क्राइसिस चल रहे हैं उसके बीच में जो गोल्ड के प्राइसेस हैं वो पिछले तीन महीने के सबसे हाई लेवल पर उच्च स्तर पर देखने को मिल रहे हैं, जिसका एक पॉजिटिव इंपैक्ट हमें मणप्पुरम फाइनेंस के एमडी की तरफ से आते हुए देखने को मिल रहा है। उन्होंने कहा है कि अगर गोल्ड प्राइसेस इसी तरीके से बढ़ते हैं तो ये गोल्ड लोन कंपनियों के लिए काफ़ी बेनिफिशियरी हो सकते हैं और इसका एक सीधा सा बेनिफिट मणप्पुरम फाइनेंस लिमिटेड को भी मिल सकता है। हालांकि अगर आप कंपनी का चार्ट पैटर्न देखेंगे तो मैक्सिमम ईयर्स में कंपनी ने 255% से भी ज़्यादा के रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को बनाकर दिए हैं, लेकिन पिछले कुछ टाइम से कंटिन्यूसली हमें इस शेयर के अंदर फॉलिंग देखने को मिल रही है।
तो यहाँ पर अगर आपने Investment कर रखा है और अगर आप लॉस में हैं तो यहाँ पर आप अपने एवरेज को बेटर कर सकते हैं, क्योंकि कंपनी अभी भी फाइनेंशियली हमें स्ट्रांग देखने को मिलती है। लेकिन यहाँ पर फ्रेश पोजीशंस को आप थोड़ा सा अवॉइड करते हुए चल सकते हैं, क्योंकि शेयर्स अभी हमें ओवरसोल्ड जोन की कैटेगरी में जाते हुए देखने को मिल रहा है। उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड।